दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे कि बिहार में कितने प्रकार के स्कालरशिप चलाए जाते हैं और किन स्कालरशिप का लाभ किन कैंडिडेट को मिल सकता है, क्योंकि बिहार सरकार बहुत सारे स्कालरशिप अलग-अलग क्लास के लिए लाती है। तो ऐसे में जो भी स्कालरशिप जिस क्लास के लिए आई हुई है या जिस क्लास के लिए आने वाली है उसकी सारी जानकारी देंगे, क्योंकि बिहार में जो भी प्रमुख स्कालरशिप है जिनको आपको उसका लाभ लेना चाहिए उसके सारी डिटेल समझाएंगे कि उसके लिए एलिजिबिलिटी आपकी क्या होगी, कैसे उसके लिए आप अप्लाई करेंगे, साथ ही डॉक्यूमेंट आपको क्या उसमें लगने वाली है, ये कंप्लीट प्रोसेस हम आपको इस video में लाइव समझाने वाले हैं। इसलिए आपसे प्यारा सा रिक्वेस्ट है, video को आप अंत तक जरूर देखिए ताकि सारी जानकारी समझ में आ पाए। अगर video पसंद आता हो तो लाइक जरूर करें और चैनल को Subscribe करें ताकि जो भी अपडेट होता है या जो भी video होता है मैं आपके साथ साझा करता हूं और हर एक जानकारी आपके लिए डिटेल में प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूं। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और बिहार में जितने भी स्कालरशिप चलाई जाती है सबके बारे में ए टू जेड जानकारी हम आपको डिटेल में समझाते हैं ताकि आप किसी भी क्लास के कैंडिडेट होंगे और किसी भी वर्ग के कैंडिडेट होंगे तो इस स्कालरशिप का लाभ आप बड़े ही आराम से ले पाएंगे। दोस्तों यदि आप बिहार से आते हैं तो हमने करीब बिहार के ग्यारह ऐसे प्रमुख स्कालरशिप के बारे में हमने बताया है जिनका लाभ आपको लेना ही चाहिए, जो हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा ही मिलेगा। देखिए ये स्कालरशिप अलग-अलग क्लास के लिए हमने बताया है, सब क्लास के जो बच्चे हैं, चाहे वो बच्चे अगर मान लीजिए प्री मैट्रिक में आते हैं, जीरो से लेकर दसवीं कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए भी हमने इस स्कालरशिप में उनको शामिल किया है। और साथ ही जो कैंडिडेट दसवीं पास कर चुके हैं, eleven twelfth graduation, ITI, diploma, ऐसे कोई भी कोर्स करते हैं, किसी भी कैटेगरी से आते हैं, सब कैटेगरी के लिए हमने शामिल किया है। तो सारी जानकारी अगर आपको समझना है तो आपको आना होगा हमारे website online update S T M dot in पे, और यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट में भी मिलेगा आपको स्कालरशिप स्कीम। नहीं तो कुछ दिन बाद ये video देखेंगे तो डायरेक्ट आपको सर्च बॉक्स मिलता है, यहाँ पर सिर्फ आपको लिखना है bihar scholarship स्कीम, आपको एक बार इस प्रकार खुद से टाइप कर लेना है और बगल में एक ऑप्शन सर्च का मिलता है, एक बार आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो बिहार में मिलने वाले सभी स्कालरशिप की जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाती है। आप इस पर क्लिक करके पूरी जानकारी यहाँ पे रीड आउट करेंगे। आपको बता दें ये जितने भी स्कालरशिप हम बता रहे हैं, बहुत सारे स्कालरशिप के लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट भी हो चुकी है। बहुत सारे ऐसे स्कालरशिप है जिसके लिए अभी आवेदन प्रक्रिया नहीं शुरू हुई है। तो सभी अपडेट कैसे आप पता करेंगे उसकी कंप्लीट जानकारी तक हम आपको बताएंगे। यहाँ पे हमने जो भी स्कालरशिप बताया है वो हंड्रेड परसेंट।
वो सरकारी स्कालरशिप होगी और उसका लाभ हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा ही मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए eligibility of bihar scholarship scheme के तहत हमने सारी जानकारी बताया है। जैसे पहला स्कालरशिप हमने इसमें रखा है जो कि बिहार post matric scholarship है। एस सी एस टी कैंडिडेट जो भी है आप इसके लिए फॉर्म को अप्लाई करिए। फॉर्म आवेदन प्रक्रिया शुरू है, इसका अंतिम तिथि जो रखी गई है 5 दिसंबर 2022 है। इसमें आवेदन करने के लिए आपकी जो योग्यता होगी, अगर आप दसवीं पास कर चुके हो ऊपर के क्लास जैसे इलेवन ट्वेल्थ ग्रेजुएशन, उससे ऊपर जो भी क्लास की में आप पढ़ाई करते हैं उसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। सेकेंड नंबर में आएंगे तो वही post matric scholarship के लिए जो कैंडिडेट ओबीसी से आते हैं, बीसी ईबीसी वाले, वो भी इस स्कालरशिप के लिए पात्र है। लेकिन जो कैंडिडेट जनरल से आते हैं वो इस स्कालरशिप का बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। उनके लिए हम अलग स्कालरशिप के बारे में आगे जिक्र करेंगे, तो ये आपने समझा। अगला स्कालरशिप है जो कैंडिडेट ग्रेजुएशन पास आउट की है, जो गर्ल्स है, उनको कन्या उत्थान योजना का बेनिफिट मिलेगा। बहुत सारे गर्ल्स बोलेगी कि कन्या उत्थान में जो पैसा है, मेरी शादी हो चुकी है तो क्या हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा। नई गाइडलाइन जो आई थी जिसमें क्लियर बताया गया था कि अगर मान लीजिए लड़की स्नातक में एडमिशन ली है, एडमिशन लेने के क्रम में उनकी शादी भी हो चुकी है और वो स्नातक पास आउट कर चुकी है किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से, तो इसका जो लाभ है उनको दिया जाएगा। इसके तहत आपका जो लाभ है मिलेगा जो कि पचास हज़ार रुपये होगी, जो कि प्रथम श्रेणी से अगर आप होंगे तो। post matric scholarship में kitna piase milta hai जिसके रिगार्डिंग video हमने बना दिया है, उसका प्लेलिस्ट का लिंक हमने दे दिया है, जाकर देखिएगा। हर कोर्स के लिए हमने बताया कितना पैसा आपको मिलता है। अगला स्कालरशिप के बारे में हम बात करते हैं, ये स्कालरशिप है वैसे गर्ल्स जो इस बार साल 2022 में इंटरमीडिएट उत्तीर्ण की है, जो कि प्रथम श्रेणी से की है, तो उनको जो पैसा मिलेगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का मिलेगा। उनकी शादी नहीं होनी चाहिए, शादी हो जाएगी तो फिर मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए वो एलिजिबल नहीं होंगे। स्नातक में एलिजिबल होंगे लेकिन ये जो इंटर है उसमें आप एलिजिबल नहीं होंगे। इसके तहत आपको जो पच्चीस हज़ार की रुपया है वो मिलेगा। अभी दोनों कन्या उत्थान योजना का जो आवेदन प्रक्रिया है स्टार्ट नहीं हुई, हुई है। आवेदन प्रक्रिया नवंबर महीने में हंड्रेड परसेंट स्टार्ट हो जाएगी, तो आप अप्लाई करेंगे। अप्लाई का लिंक भी हम आगे प्रोवाइड करेंगे और साथ ही जितने भी स्कालरशिप अभी हम बता रहे हैं और बताएंगे आगे सबका क्या एलिजिबिलिटी होगी, उसके अलावे हम समझेंगे डॉक्यूमेंट क्या लगेगा और कहाँ से अप्लाई करेंगे, वो सारे लिंक आपको उपलब्ध कराएंगे। आप video को अंत तक बने रहे हैं। अब अगला जो इस क्रम में स्कालरशिप आपका है वो है बिहार कंबाइंड काउंसलिंग बोर्ड के तरफ से जो एक स्कालरशिप चलाई जाती है। ये सभी कैटेगरी के कैंडिडेट जो है इसके लिए एलिजिबल होंगे। इसके लिए टर्म एंड कंडीशन ये होता है कि जो कैंडिडेट इस स्कालरशिप के लिए लाभ लेना चाहते हैं वो कॉलेज यानी विश्वविद्यालय स्तर की पढ़ाई कर रही हो, जैसे डिप्लोमा स्तर का हो या डिग्री स्तर का हो या स्नातकोत्तर यानी पीजी स्तर की पढ़ाई वो कर रहे हैं, तो ये इसके लिए एलिजिबल है। इसमें आपकी जो मार्क्स है वो कम से कम 40% से 50% तक होगी, तब आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। आप नीचे कमेंट करके ये ज़रूर बताएं, इसमें से जो भी हम स्कालरशिप आगे आपको बताएंगे, जिस भी स्कालरशिप के बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो उस पर कमेंट करेंगे। मैं अगला वीडियो 100% बनाऊंगा, जिस टॉपिक पे अधिक कमेंट आएगा उसके लिए हम डिटेल video लाएंगे कि उस स्कालरशिप के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे। फिलहाल हम आपकी जानकारी के लिए सभी जानकारी को बता रहे हैं। उसके बाद जो आता है मुख्यमंत्री मेधावृत्ति योजना जो है, मेधावी योजना होता है, जो कि ईबीसी और बीसी वाले जो कैंडिडेट है इसके लिए एलिजिबल होंगे। इसके लिए जो आपकी योग्यता होगी, जो कैंडिडेट साल 2022 में 10वीं पास की है और साथ ही प्रथम श्रेणी से पास आउट किए हैं, उनको ये पैसा आपको दिए जाते हैं मुख्यमंत्री मेधावृत्ति योजना, जिसमें आपकी जो परिवार की सालाना इनकम है 1.5 लाख से कम होनी चाहिए, अधिक होगा तो फिर इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्कालरशिप है जो ओबीसी वाले के लिए है, एससी एसटी वाले के लिए, लेकिन ये जो स्कालरशिप है हम जनरल वालों के लिए बात करेंगे, जो कि है national scholarship. क्योंकि national scholarship इसलिए जनरल वालों के लिए हम बोल रहे हैं क्योंकि अगर आप ओबीसी एससी एसटी से आते हैं और इस पे अप्लाई करेंगे तो फिर आपका जो पैसा है post matric scholarship पे नहीं मिलेगा। इस पे सिर्फ और सिर्फ जो जनरल वाले कैंडिडेट होंगे या अल्पसंख्यक जो होंगे वो इस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करेंगे, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सारी video हम आपको उपलब्ध कराएंगे, kaise apply करना है वो आप video को अंत तक बने रहे, सारी जानकारी देंगे। अगला जो आपका स्कालरशिप है ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। ये स्कालरशिप क्या होता है समझिए, जैसे जो कैंडिडेट साल 2022 में इंटरमीडिएट उत्तीर्ण किए हैं तो बिहार बोर्ड ने एक एनएसपी कटअप लिस्ट जारी की थी। कटअप लिस्ट में जिन कैंडिडेट का नाम था उन कैंडिडेट को सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत आवेदन करनी चाहिए। इसमें जो पैसा है आपको छत्तीस हज़ार रुपये तक मिलती है, जिसके लिए हमने video बनाए हैं। वो अगर आप देखना चाहते हैं, जैसे इतने सारे स्कालरशिप है, बहुत सारे जो स्कालरशिप चल रहे हैं सब पे video बना हुआ है, video देखना चाहते हैं तो आपको सर्च करना है Online update stm, या ये video आप देख रहे हैं चैनल के नीचे लोगो मिल रहा है उस पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे आपको आ जाना है, एक ऑप्शन प्लेलिस्ट का मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे देखेंगे एक आपको प्लेलिस्ट मिलेगा ऑल स्कालरशिप स्कीम, और इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जितने भी स्कालरशिप जैसे बिहार पोस्ट मैट्रिक अभी अप्लाई हो रहे हैं, साथ ही सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत अप्लाई कर सकते हैं। Video आपको है national scholarship के लिए मिलेगा। आगे हम बताएंगे N M S S scholarship के बारे में, जिसके लिए भी video हमने बना दिया है।
तो आगे चलिए डिस्कस करते हैं कि इस क्रम में जो अगला स्कालरशिप है ये कौन सा है। अगला आपका स्कालरशिप सेंट्रल सेक्टर हमने बताया, जिनका इस कटअप लिस्ट में नाम है तो ज़रूर अप्लाई करिए, ऑल कास्ट कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। उसके बाद अगला जो है जैसे बी टी एस सी यानी बिहार टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन जो होते हैं, इसके तहत ऑल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे जो सेवेंथ से लेकर दसवीं क्लास के अंदर में पढ़ रहे हैं, ये उनके लिए है, वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगला स्कालरशिप है pre-matric scholarship जो कि ओबीसी के लिए है। ये ओबीसी वाले जो कैंडिडेट है कक्षा वन से दसवीं तक की पढ़ाई कर रहे हैं वो ऑफलाइन माध्यम से इसके लिए आवेदन करेंगे। अपने इंस्टीट्यूट या डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर यानी डीईओ के माध्यम से इसके लिए आवेदन होती है, जहां से आप आवेदन कर पाएंगे। इस क्रम में सबसे लास्ट जो आपका स्कालरशिप है एन एम एस स्कालरशिप है, यानी national means cum merit list scholarship होती है, जो ऑल कास्ट जो कैंडिडेट है आवेदन करेंगे। लेकिन टर्म एंड कंडीशन ये है कि इसमें बच्चे के जो नामांकन है आठवीं कक्षा में होनी चाहिए और परिवार का जो वार्षिक आय हो और साढ़े तीन लाख से कम होनी चाहिए, जिसमें आपके बच्चे अगर एक बार इसमें सेलेक्टेड होते हैं तो आपको बारह हज़ार सालाना मिलता है, जो कि आप इस video को देखकर पूरे डिटेल समझ पाएंगे। इसके लिए हमने video बना दिया है। अब यहाँ पे इतने सारे स्कालरशिप के बारे में डिटेल समझना है, जैसे post matric scholarship क्या है, इसके लिए योग्यता क्या होगी, क्या लाभ मिलेगा, क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, तो हमने बताया है। साथ ही national scholarship क्या है, इसका उद्देश्य क्या होता है, कितना लाभ मिलता है और साथ ही क्या दस्तावेज लगता है वो मिलता है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान ग्रेजुएशन क्या वाला क्या है, साथ ही इसमें लाभ कितना मिलता है और साथ ही क्या-क्या दस्तावेज लगता है उसकी जानकारी दिया है। इंटर वाले के लिए दिया है। साथ ही जो कैंडिडेट टेंथ पास कर चुके हैं, बालक बालिका प्रोत्साहन राशि भी आपको दी जाती है टेंथ में, जो कि इस बार जो मिलेगा वो दस हज़ार रुपये होंगे, जो कि टेंथ पास वाले के लिए। तो इसका आवेदन स्टार्ट नहीं हुआ, आवेदन जिनका स्टार्ट है उनका सारा video इसमें ऐड है, जिनका स्टार्ट होगा वो video आपको मिल जाएगा हमारे चैनल पे। तो सबका लिंक भी हमने इंपॉर्टेंट लिंक पे उपलब्ध करा दिया। और हर स्कालरशिप के नीचे, जैसे आपको जो स्कालरशिप के बारे में जानना, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, तो नीचे में देखेंगे इस, इस इससे भी पढ़े एक आपको लिंक मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे तो उस स्कालरशिप के बारे में एक आपको डिटेल आर्टिकल मिलेगा, जिसमें और भी सारी डिटेल आपको डीपली में समझाई गई। तो वहाँ से आकर पूरी जानकारी को समझेंगे और वहाँ के लिए अप्लाई करना है तो डायरेक्ट आपको रजिस्ट्रेशन का लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया को अपना सकते हैं। इस प्रकार सबके लिए हमने आपको लिंक उपलब्ध कराया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण स्कालरशिप थे। आने वाले कुछ दिनों में जो भी स्कालरशिप और भी ऐड होंगे तो सारा लिस्ट जो है इसी लिस्ट में हम आपको ऐड कर देंगे। फिलहाल अभी ग्यारह है, आने वाले दिन में सभी स्कालरशिप का आपको लिस्ट यहीं पे मिलेगा। तो आप इस Website को विजिट कर कर ये सारी डिटेल को आप खुद से भी रीड आउट कर सकते हैं।
दोस्तों ये कुछ प्रमुख स्कालरशिप है जो कि बिहार में चलाए जाते हैं। अलग अलग क्लास के लिए हमने बात किया,
सारी जानकारी आपको दिया और लिंक भी प्रोवाइड कर दिया, आप वहां से अप्लाई करेंगे। जो स्कालरशिप अप्लाई चल रहे होंगे उसके लिए हम video ऑलरेडी बना चुके हैं, आप चैनल पर एक बार जाकर आप सर्च कर लीजिएगा। जिस पे हम video नहीं बना पाए हैं तो जैसा ही लिंक एक्टिवेट होता है, हर अलग-अलग स्कालरशिप के लिए अलग-अलग टाइम पे होता है। फिलहाल पोस्ट मैट्रिक और national scholarship ये दोनों स्कालरशिप अप्लाई हो रहे हैं, दोनों पे video बना हुआ, सेंट्रल सेक्टर स्कीम तीनों पर, तीनों video आपको यहाँ पे video खत्म हो रहा मिल रहा होगा। जिस प्रकार की आपकी योग्यता है, जो स्कालरशिप का लाभ आपको लेना है, वो video आप जाकर देख लीजिएगा। फिर भी कोई डाउट कंफ्यूजन है इस योजना को लेकर, बिहार सरकार के स्कालरशिप को लेकर, आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।